मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. दो ग्रुप के बीच में हुए पथराव को लेकर पुलिस ने दोनों ग्रुप के आठ लोगों को सरे बाजार अर्धनग्न करके रस्सी से बांध कर घुमाया और यही नहीं, रास्ते पर पड़े हुए पत्थर भी उठवाया और कान पकड़कर इन लोगों से माफी भी मंगवाई। अब सोशल मीडिया में इस वीडियो को पोस्ट करते हुए आरोपियों को जिस तरह से अर्धनग्न करके घुमाया गया, लोग इस पर सवाल खड़े कर रहे हैं। ये पूरा मामला मध्य प्रदेश के Indore का है, जहां दो ग्रुपों के बीच में पथराव हुआ था और पुलिस ने इस मामले को लेकर दोनों पक्षों के जो मुख्य आरोपी हैं इमरान और जुबैर, इनके सहित आठ लोगों को सरे बाजार अर्धनग्न करके घुमाया है। वहीं इस तरह की कार्रवाई करने पर पुलिस पर सवाल उठाते हुए जाकिर अली त्यागी नाम के एक यूजर ने एक्स पर यह वीडियो ट्वीट करते हुए लिखा है कि Indore police आठ मुस्लिम युवकों को पथराव करने के मामले में अर्धनग्न करके घुमाया है और आरोपियों का नाम लिखते हुए ये भी लिखा है कि इन पर एफआईआर दर्ज की गई थी, मगर एफआईआर दर्ज करने के बाद पुलिस को अदालती न्याय पर नहीं, खुद की ऑन द स्पॉट नीति पर भरोसा है और इसीलिए आपसी विवाद पर इन युवकों को सरे बाजार नंगा करके घुमाया जा रहा है। वहीं इसी तरह से एक और यूजर हैं कासिफ अरसलान, इन्होंने भी लिखा है कि मध्य प्रदेश के Indore में पुलिस ने एक दूसरे पर पत्थर फेंकने के मामले में आठ मुस्लिम युवकों को अर्धनग्न करके घुमाया है। बहुत से महापुरुष ये कहते हैं कि देश संविधान से चलता है, मतलब संविधान में मुस्लिमों के साथ ऐसा रवैया अपनाया जाता है क्या? यानी कि सोशल मीडिया में अब पुलिस ने जिस तरह से ये कार्रवाई की है, इसको लेकर लोग सवालिया निशान लगा रहे हैं, पुलिस पर सवाल खड़े कर रहे हैं कि आखिर जिस देश में कानून है, अदालत है, उस देश में अगर आरोपी के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है तो उसे कानून के तहत सजा देनी चाहिए, ना कि पुलिस सरे बाजार किसी को भी अर्धनग्न करके घुमाए।